Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम सीखने वाले हैं JGPT4 को free में कैसे use करें, सही है. It's possible to chat JGPT4 को आप use कर सकते हैं free में, सही है. तो चलते हैं अपने screen के उपर बगर time दाए कि आपने google पे जाना है और type करना है Maryland, सही है. Maryland type करना यह एक third party software है जिसके जरिये से आप JGPT4 को free में access कर सकते हैं और उसको use कर सकते हैं, सही है. Step by step seeking है, वाडियों के साथ जुड़े रहना है, वाडियों को end तक देखना है ताकि आपको पूरा समझा सके, सही है. तो चरते है, Maryland के अंदर जाने के बाद इसके उपर just आपने click करके login करना है, शही है. Google Chrome अपने Gmail के जरिये से आपने इसमें login करना है, करने के बाद sign up करना है. करने के बाद आपने यह एक असल में third party AFA, जो कि charge D4 को free में access दे रहा है, लेकिन limits के अंदर शही है. याद रहें, यह कुछ limits देता है, उसको इतने आप search कर सकते हो, like बहतर 110, मैंने बहतर से 110 से बहतर कुछ यूज किया है, ताकि मुझे बहतर दे रहा है. आप यहां से chat GPT 4 को इसी तरफ select कर सकते हैं, सही है, पेले मेरा 33.5 select था, अब मैं 4 select कर सकता हो, करने के बाद आप यहां पे search कर सकते हैं, कोई भी चीज. सही है, without any hesitations, आप search करके chat GPT को free में use कर सकते हैं, सही है, generate me a calculator, a code of clcultor with front end and back end code. आप जस्त इस तरह type करेंगे, तो यह तवाम coding जितने भी front end back end coding है, आपको generate करके ले देगा, सही है. जबकि आप इसको ले जाके drag and drop करके आपने subline में जिस तरह भी आप यहां पे use कर सकते हैं, use कर सकते हैं, सही है. तो इसी तरह आप बहुत से चीज़ें आप यहां पे search कर सकते हो, बहुत से audio, tracks के ज़रिये से आप क्या कहते हैं, image के ज़रिये से, आप इसी तरह कोई भी image select करके, सही है, तो image को सबसे पर आप अपलोड करेंगे, tell me about that image, इस image के बारे में आपको बताएगा, सही है, कोई भी कुछ भी आप अनलब thumbnail या कोई भी search GPT forwards यह process करेगा और इसके बारे में आपको पूरा तबाम चीजें बताके display करेगा, सही है, यह यहां पर एक image है, मैंने demo के लिए मैंने upload किया हुआ, search GPT और perplexity के बारे, perplexity भी search GPT के दर एक AI software है, जिसके जरिये से जितने भी search GPT में काम होते हैं, वो search GPT for में काम होते हैं, वो ने perplexity बहतरीन तरह के से करता है, इसके बारे में मैंने upload भी बनाई, यह आप link में description में दे दूँगा, वहां से आप जाके देच सकते हैं, तो इसी तर यह जा करता है, इस image के बारे में, image के द टॉल करा सकते हैं, तो यहां तक ता मेरा वीडियो भी दे आप लोगों को सवन्यों है चुकी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू फॉर वाचिंग